Hello friends, welcome to my YouTube channel. Friends, GS lecture series का थर्टी नाइन्थ नंबर लेक्चर है। आज हम लोग Old age people के बारे में पढ़ने वाले हैं, यानी elderly in India के बारे में पढ़ने वाले हैं। फ्रेंड्स, आशा है कि आज से पहले जो भी वीडियोस आए हैं उसको आपने देख लिया होगा और उसके नोट्स भी बना लिए होंगे। अगर ये चैनल, अगर ये सीरीज आपको पसंद आ रहा है, थोड़ा भी ज्ञान होगा बढ़ रहा है आपका, आपका कॉन्फिडेंस आ रहा है, तो इसको शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपने दोस्तों को ज़रूर इसको शेयर कीजिएगा और उनसे सब्सक्राइब करवाइएगा, खुद भी सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक और कमेंट जरूर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, आइए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। देखिए फ्रेंड्स, Old age people को अ, अ, समझने से पहले सबसे पहले हम समझते हैं कि एजिंग का जो कॉन्सेप्ट है, एजिंग का जो डेफिनेशन है वो क्या है। देखिए friends, ageing is continuous irreversible universal process. मतलब ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है, ना मतलब वापस रिटर्न नहीं होगा। जो आप एक बार एज बढ़ गया तो वो उतना ही रहेगा, ठीक है, आगे बढ़ता ही जाएगा ऑलरेडी, समझ गए। तो ये इरिवर्सिबल है और यूनिवर्सल भी प्रोसेस है, ठीक है, which starts from the conception till the death of an individual. जब एक बच्चा का कंसेप्शन होता है, जब वो माँ के गर्भ में पलना स्टार्ट होता है, तभी से एजिंग का प्रोसेस जो है स्टार्ट हो जाता है। धीरे धीरे उसकी उम्र जो है वो बढ़ने लग जाती है और ये प्रोसेस तब तक चलता है जब तक कि डेथ नहीं हो जाता उस इंडिविजुअल का। तो एजिंग का जो ये डेफिनेशन है उसको लिख लीजिएगा, ठीक है। देखिए एक चीज और मैं बताऊं, Old age people को ना एक वर्ड जेरिएट्रिक से भी संबोधित करते हैं, तो यहाँ पे आप कंफ्यूज नहीं होइएगा। geriatrics population का मतलब होता है Old age population, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, national elderly policy defines person of 60 plus age group as elderly, ठीक है। मतलब नेशनल elderly पॉलिसी जो है, जो, अ, elderly, elderly people को डिफाइन करती है, उन्होंने कहा कि 60 या उससे अधिक जो व्यक्ति हो जाते हैं, वो 60 से अधिक वाले व्यक्ति जो हो जाते हैं, वो उनका ग्रुप जो है वो elderly ग्रुप में है, वो Old age people हैं, ठीक है। देखिए कुछ डेटा को देखना बहुत जरूरी है। 60 प्लस पॉपुलेशन जो है 2011 के सेंसस की अगर हम बात करें, 2011 में 8.6 पॉपुलेशन जो था भारत का वो elderly था, यानी 104 मिलियन पीपल जो थे वो 60 प्लस पॉपुलेशन में थे। ये चीज़ 2036 में बढ़ के 12.5% यानी 12.5% हो जाएगी और 2050 तक जाते जाते 19.5% तक बढ़ जाएगी, ऐसा अनुमान है, ठीक है। कहा यह जाता है कि अभी जो है रूरल इंडिया, रूरल इंडिया में 71% पॉपुलेशन जो है वो, मतलब टोटल, अ, geriatrics का, टोटल Old age population का 71% पॉपुलेशन जो है वो रूरल इंडिया में रहती है, यानी 73 मिलियन पॉपुलेशन, जबकि 31 मिलियन पॉपुलेशन जो अर्बन एरिया में रहती है, यानी कि 29% जो है वो अर्बन एरिया में रहती है। समझ गए। टोटल जो भी पॉपुलेशन है उसका बात हम कर रहे हैं, टोटल जो भी पॉपुलेशन है किसका, 60 प्लस पॉपुलेशन वालों का, मतलब 104 मिलियन में से 73 मिलियन रूरल, रूरल में और अर्बन में 31 मिलियन, ठीक है। समझ गए इस चीज़ को। चलिए आप बढ़े आगे। देखिए यूएनपीएफ का जो रिपोर्ट है, यूएनपीएफ समझते हैं, यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड है ना, उसका रिपोर्ट कहता है कि सेक्स रेशियो जो है elderly का 1971 में था 938 वुमन 1000 मेन पे, 2011 में ये हो गया, बढ़ गया थोड़ा सा, 1033 वुमन हो गए 1000 मेन पे, ठीक है। 2026 में ये बढ़ जाएगा और ये हो जाएगा 1060 वुमन एट ऑन 1000 मेन, ठीक है। तो वुमन का पॉपुलेशन जो है वो धीरे धीरे बढ़ जाएगा। देखिए एक चीज़ बताता हूँ, ऐसा क्यों कहा गया कि 2000 से 2050 तक का अगर रिपोर्ट को हम देखेंगे उस टाइम पे तो मतलब 2050 तक का जो रिपोर्ट आने वाला है उसकी अगर हम बात करें तो नंबर ऑफ 80 प्लस जो पीपल है वो तो ग्रोन बाय 700%। 80 से ज़्यादा उम्र वाले जो व्यक्ति हैं उसका जो परसेंटेज है वो 700 से ज़्यादा टाइम बढ़ गया, 700% से ज़्यादा टाइम बढ़ गया, ठीक है। सो और इसमें जो मोस्टली जो है विडोड और डिपेंडेंट वुमन है, जिनके पति मर गए हैं या कोई ऐसे डिपेंडेंट वुमन है जिनको, जिनको आसरा नहीं है किसी का, है ना, डिपेंडेंट है वो, बेसहारा जो औरतें होती हैं वो मतलब Old age में जाने के बाद अब उनका कोई ख्याल रखने वाला नहीं है, ऐसे औरतें हैं, चाहे जो विडो हो चुकी हैं, है ना, विधवा औरतें, वैसे लोग ज़्यादा हैं इस मतलब इसका ग्रुप में, ठीक है। समझ गए इस चीज़ को। चलिए देखते हैं। एक चीज़ और डेटा में याद रखिएगा कि जो अपना जो डीपीएसपी है, directive principle of state policy, तो डायरेक्टिव है, तो उसमें आर्टिकल्स 41 में कुछ डायरेक्टिव दिया गया है कि public assistance should be given in case of unemployment, old age, sickness and disablement. जब अनएम्प्लॉयमेंट हो, जब Old age हो, जब सिकनेस हो, जब डिसेबलमेंट हो, उस केस में पब्लिक असिस्टेंट जो है वो देना चाहिए, पब्लिक पब्लिक असिस्टेंस जो है वो दिया जाना चाहिए सरकार के द्वारा, ठीक है। समझ गए इस चीज को, इकतालीस में, आर्टिकल इकतालीस में कहा गया है। चलिए अब देखते हैं जो elderly की जो प्रॉब्लम्स हैं उसके बारे में समझते हैं। देखिए पहला तो है फाइनेंशियली डिपेंडेंट, ठीक है, because of lack of formal sectors no pension और सेविंग दे है, मतलब उन चूंकि वो फाइनेंशियली डिपेंडेंट है, फॉर्मल सेक्टर की कमी है, तो न पेंशन स्कीम है उनके पास, न तो सेविंग है उनके पास, ठीक है। उसके अलावा हाउसिंग फैसिलिटी भी जो है वो इनसफिशियंट है, ठीक है। और क्या है, हेल्थ इशू है इनके, है ना, हेल्थ इशू है, मल्टीपल डिसेबिलिटीज हैं, बहुत तरह की बीमारियां हैं इनको, ठीक है। हार्ट की बीमारी हो गई, डायबिटीज हो गया, है ना, ब्लड प्रेशर की बीमारी हो गई, किसी को आ, क्या कहते हैं भूलने की बीमारी है, किसी को नींद वाली बीमारी है, तो डिफरेंट काइंड ऑफ डिसेबिलिटीज जो देखने को मिलती है। इसके बाद में लेड टू नेग्लेक्ट हेल्थ, ये जो है चूंकि इनके पास सही रिसोर्सेज नहीं है, सही उनके पास में व्यवस्था नहीं है, चाहे पैसे की कमी है, चाहे सोर्स की कमी है, और उसकी वजह से क्या होता है, ये अपने हेल्थ को क्या करते हैं, नेग्लेक्ट करते हैं, ठीक है। Because of rising cost of treatment, lack of health insurance penetration, lack of geriatric facility, they lead to neglect the health. समझ गए इस चीज़ को, क्योंकि उनके पास ट्रीटमेंट जो है, ट्रीटमेंट कॉस्ट को चुकाने का पैसा नहीं है, उनके पास में हेल्थ इंश्योरेंस नहीं है, उनके पास में जेरियाट्रिक केयर फैसिलिटी नहीं है, इस सब का अभाव है ना, इस वजह से वो हेल्थ को नेग्लेक्ट करते हैं। तो हेल्थ इशू भी एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू आता है। फिर आता है कि feeling of loneliness and neglect, ये भी एक बहुत बड़ा इशू है उनमें। Because of rising individualism and materialism, एक तो ये चीज़ हो गया कि लोग इंडिविजुअल होकर के जीना पसंद करते हैं, मटेरियलिस्टिक हो चुके हैं, है ना। न्यूक्लियर फैमिली हो चुका है, मतलब पहले ज्वाइंट फैमिली होता था, चाचा ताऊ भाई भतीजा सब साथ में मिल के रहते थे, तो अब वो वाला स्थिति नहीं है, बच्चे रहेंगे माँ बाप रहेंगे। अब उसमें भी बच्चे अलग हो जाते हैं, बच्चे विदेश चले जाते हैं, मम्मी गाँव, मम्मी पापा गाँव पे रह जाते हैं। तब वो जब बूढ़े होंगे तो फिर क्या होगा, उनको तो फीलिंग ऑफ लोनलीनेस ही होगा ना। तो ये सब चीज़ें जो हैं ज़्यादा देखने को मिल रही है। इसके अलावा इमोशनल रिलेशन जो है उसका लॉस हो गया है, ठीक है। कई एरिया में ये चीज़ देखा गया है, कई सेंस में देखेंगे कि बच्चों का माता-पिता से इमोशनल अटैचमेंट वो कम हो रहा है, ठीक है। तो ये भी एक बहुत बड़ा इशू बन चुका है आज के डेट में geriatrics के लिए, ठीक है। चलिए और देखते हैं अगला जो पॉइंट है इसमें, वो कहते हैं फेमिनाइजेशन ऑफ Old age. देखिए इसमें क्या कहते हैं कि Old age का फेमिनाइजेशन हो गया, क्या मतलब? मतलब ये कि अब ये देखिए कुछ पैट्रियार्की की वजह से है जो इनको जो है इनके हेल्थ को जो है वो नेग्लेक्ट किया जाता है, ठीक है। अब जैसे अब मान लीजिए अब उनका एज बढ़ गया है तो वो सही जगह पे मोबाइल मतलब मोबिलिटी भी नहीं कर सकते, सही जगह पे जा करके इलाज भी नहीं करा सकते। एक तो इंडिपेंडेंट है नहीं वो, है ना, किसी के डिपेंडेंसी में है, इसकी वजह से जो है उनका मोबिलिटी भी सही से नहीं है, एजिंग भी है एक तरीके से, सही जानकारी नहीं है, पैसे की कमी है, तो सब कुछ मिल करके जो है फीमेल पे थोड़ा ये ज़्यादा असर दिख रहा है, क्योंकि लाइफ एक्सपेंटी एक्सपेक्टेंसी जो है वुमन का वो बेटर होता है मेन से, मेन से ज़्यादा जीती हैं ये, ठीक है, ऐसा कहा जाता है, ठीक है। अगला पॉइंट जो है वो है फिजिकल एंड मेंटल एब्यूज। तो ये भी देखा जाता है कि मारपीट भी होती है बुढ़ापे में, है ना, या फिर गाली गलौज कर दिया। सास बहू का झगड़ा तो बहुत फेमस है, है ना। मतलब सास को ससुर को झगड़ा हो रहा है, बेटा बाप का बेटा माँ का झगड़ा हो रहा है, तो इसमें फिजिकल अब्यूज भी होता है और मेंटल लेवल पे भी अब्यूज होता है। तो इसी एक तो ये भी हो गया। इसके अलावा सोसाइटी लेवल पे भी एम्पैथी की कमी हो गई है। कोई बूढ़ा अगर व्यक्ति है तो सोसाइटी में भी लोग उसको जो है केयर करने का काम आज के डेट में जो है वो नहीं देख रहे हैं उनको। बशर्ते आप देखिएगा कि वीडियो आते हैं वो लोग चिढ़ा रहे हैं बूढ़े आदमियों को, है ना, ये सब गलत चीज़ है, नहीं करना चाहिए, ठीक है। एक तो वो एल-, Old age में है, वैसे ही उसको सहायता की ज़रूरत है, ऊपर से आप उसका मज़ाक उड़ा रहे हैं, this is not good, है ना। एक तो क्यों, क्यों? क्योंकि आप मेंटल अब्यूज कर रहे हैं उसके साथ में, है ना। तो ये सब चीज़ नहीं होना चाहिए, तो ये भी एक इशू है। चलिए आगे देखते हैं कि डिजास्टर्स में जो है जब भी कोई आपदा आती है तो उसमें इनकी वल्नरेबिलिटी सबसे ज़्यादा होती है। Highly vulnerable to health emergency, जैसे कोविड वगैरह आ गया उस, उस केस में भी जो हाईली वल्नरेबल है, ठीक है। क्राइम अगर कहीं पे होगा तो उसमें भी हाईली वल्नरेबल है। अभी हाल में ही एक केस आया था दिल्ली में, एक बुढ़ी औरत थी, उन अपने घर में खाट पे लेटी हुई थी, एक आदमी आया उसके साथ मिसबिहेव भी किया और साथ में उसके साथ गहने वगैरह चुरा के भी ले गए। तो आप देखिए जो, जो लोग Old age के हैं वो वल्नरेबल हैं, धक्का मार के भाग जाएगा वो दौड़ भी नहीं सकते हैं, समझ रहे हैं। तो हाईली वल्नरेबल होते हैं तो क्राइम से भी और साथ में भी अलग डिजास्टर से भी। अगर भूकंप ही मान लीजिए आए तो वो कहाँ जाएँगे, जब तक मैं भूकंप मतलब वो नीचे उतरेंगे ऊपर फर्स्ट सेकंड फ्लोर से, तब तक में तो भूकंप खत्म हो गया रहेगा या उसको जो हानि करना होगा वो कर चुका रहेगा। तो बहुत ज़्यादा वल्नरेबिलिटी है इनकी डिजास्टर को लेकर, ठीक है। जब भी डिजास्टर होगा तो सबसे ज़्यादा वल्नरेबल जो है वो Old age population ही होता है। इसके साथ में जनरेशनल गैप भी देखने को मिलता है। जनरेशनल गैप मतलब एक जनरेशन का दूसरे जनरेशन से सही से जो है कोऑर्डिनेशन नहीं बन पाता है। इस, इस जनरेशन को जो पहले जनरेशन को जो चीज़ लाइक, लाइक है, जो पसंद है, वो इसको नहीं पसंद है, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में क्या हो जाता है, कॉम्बिनेशन सही से बन नहीं पाता, सही से म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग जो है वो हो नहीं पाती है, इसकी वजह से जो है वो गैप देखने को मिलता है, ठीक है। और यही लैक ऑफ इमोशन का सबसे बड़ा कारण माना जाता है, ठीक है। अब देखिए एक तो ग्लोबलाइजेशन का जो इम्पैक्ट हो गया है उसकी वजह से भी जो है ये एक इशू बन गया है, ये ग्लोबलाइजेशन भी। क्या कि जो बाहर का जो संस्कृति है, जैसे आप देखिएगा कि यूरोपियन या फिर अमेरिकन संस्कृति में क्या होता है, माँ बाप अलग हो जाते हैं, बच्चे अलग हो जाते हैं, माँ बुढ़ा बुढ़िया है वो अलग रह रहा है और जो जवान बेटा बेटी है वो अपने वाइफ हस्बैंड के साथ अलग अलग रह रहा है। इंडिया में ऐसा कल्चर नहीं था। इंडिया में क्या था, इंडिया में जनरली लोग साथ रहते थे, है ना, जॉइंट फैमिली का कॉन्सेप्ट था। लेकिन अब ग्लोबलाइजेशन की वजह से हम लोग भी न्यूक्लियर फैमिली को ज़्यादा अटैच हो रहे हैं। तो ग्लोबलाइजेशन की वजह से भी हम दूसरे जगह का जो जो संस्कृति है उसको हम देख पा देख रहे हैं और जो हमें अभी अच्छा लग रहा है हम ये चीज़ को समझ नहीं रहे, कल को हम भी बूढ़े होंगे, उस चीज़ को हम अभी समझ नहीं रहे हैं, ठीक है। तो अभी हमें अच्छा लग रहा था हम उसको फॉलो कर रहे हैं। तो इसीलिए ये जो इम्पैक्ट है ग्लोबलाइजेशन को भी कहीं ना कहीं एक इशू के रूप में उभरता हुआ दिख रहा है, ठीक है। समझ गए इस चीज़ को, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला जो है कुछ पॉजिटिव साइड है Old age के। देखिए अभी तक अभी तो जितना भी पढ़ा हमने सब तो उनके बारे में नेगेटिव ही पढ़ा, कुछ पॉजिटिव देखते हैं। क्यों क्यों पॉजिटिव साइड्स, क्या पॉजिटिव साइड्स है, Old age का पॉपुलेशन को संभालना क्यों जरूरत है। देखिए सबसे पहला, they shouldn't be seen as burden as they have lots of positive sides also. क्या है पॉजिटिव साइड? पहला कि they are source of knowledge and experience, उनके पास बहुत सारा नॉलेज है, बहुत सारा एक्सपीरियंस है, उसको समझना और जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। फिर है कि they they are cause of silver economy. Silver economy का मतलब क्या होता है, ये इंपॉर्टेंट टर्म है। सिल्वर इकोनॉमी का मतलब होता है कि कुछ ऐसे प्रोडक्ट हैं जो सिर्फ Old age people ही यूज करते हैं। जैसे आप मान लीजिए, मैं एग्जांपल के तौर पर देता हूँ, स्टिक हो गया, छड़ी हो गया, है ना, लेकर के चलने के लिए हो गया। फिर एक होता है नी कैप वगैरह जो होता है जो ओल्ड एज में लोग जनरली पहनते हैं। फिर आपका हो गया क्या कहते हैं, बहुत सारे ऐसे जैसे वो स्टूल करने के लिए मतलब पॉटी जाने के लिए जो एक स्टूल आती है स्पेशल, जो उसमें ओल्ड एज लोग बैठते हैं जिसको घुटने का दर्द होता है, तो वो ऐसे लोग generally old age people use करते हैं। तो बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट हैं जो ओल्ड एज के लिए स्पेशली बनाए जाते हैं, ठीक है। तो समझ गए इस चीज़ को, समझ गए। तो ये एक सिल्वर इकोनॉमी को बनाने का भी जरिया हो सकता है। तीसरा इंपॉर्टेंट जो इसका पॉइंट है वो है कि important pillar inculcating the moral values in the family. Family को संस्कार सिखाने का सबसे बड़ा काम जो होता है elderly में होता है। आजकल के बच्चे अगर बदतमीज हैं उसका सबसे बड़ा कारण है कि उसके दादा दादी, उसके मतलब जो ग्रैंड पेरेंट्स हैं, नाना नानी दादा दादी, उनसे उनका सही से जो है वो सामना नहीं हुआ है, समझ गए, सही से सामना नहीं हुआ उनको, सही से उनको पालन पोषण उनका उसके हिसाब उनके हिसाब से नहीं हुआ, इसीलिए बदतमीजी ज़्यादा करते हैं बच्चे। तो क्यों? क्योंकि उनमें मोरल वैल्यूज डेवलप नहीं हो पाती है। माँ बाप तो खुद भी बिजी हैं ऑफिस करने में, ठीक है, हाउस होल्ड वर्क में, तो वो कहाँ से बच्चों का उतना जो है वो केयर कर पाएंगे। तो इसके लिए दादा दादी का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता था, ठीक है, उस टाइम। उस टाइम से अभी भी अभी भी आप देखिएगा कि जिस फैमिली में दादा दादी हैं वहाँ पे बच्चे थोड़ा अधिक अच्छे से पल जाते हैं, ठीक है, as compare to nuclear family, ठीक है। अब देखिए ये एक तो इम्पोर्टेंट पिलर है, ठीक है। अब देखिए और क्या है कि फुल ट्रेडिशनल विजडम। देखिए ट्रेडिशनल विजडम से पूरा पूरा तरीके से फुल होते हैं, मतलब आप देखिएगा, आप दादा दादी से बात कीजिएगा तो वो आपको महीने के हिसाब से बता देंगे किस महीने में ठंडा पड़ेगा, किस महीने में गर्म पड़ेगा, किस महीने में वर्षा होगी, उनको पूरा कैलकुलेशन है। उनके वो हवा देख के बता देते हैं कि बारिश होने वाली है कि नहीं होने वाली है, आसमान शाम का स्टेटस देख के बता देते हैं कि धूप होगा कि नहीं होगा। तो ये सब जो नॉलेज है ये सब कहाँ से आ रहा है, ट्रेडिशनल से पता चल रहा है उनको, ठीक है। तो इतना ही नहीं, कल्चर वगैरह को भी जो परस्यू करने का काम करते हैं वो elderly population ही करते हैं। आज हम लोग छठ मनाते हैं, क्यों मनाते हैं? क्योंकि हमने अपने दादी को देखा, हमने अपनी नानी को देखा, अपने मम्मी को देखा, अपने चाची को देखा, इसीलिए ट्रेडिशनल वैल्यू है, समझ रहे हैं इस चीज़ को। तो चूंकि वो ट्रेडिशन से चलता चला आ रहा है इसीलिए हम उस चीज़ को समझ रहे हैं। तो कल्चर हो गया, लैंग्वेज हो गया, एटिकेट्स हो गए, जितने कुछ भी हम जो आज परस्यू कर रहे हैं वो because of tradition की वजह से, और उसको जो है सबसे ज़्यादा परस्यू करने का काम जो है elderly population करते हैं, ठीक है। इसीलिए आप देखिएगा जो पुराने ज़माने में जब कहानियाँ सुनाती थी ना नानी और दादी, तो वीरों की कहानियाँ सुनाती थी जनरली, ठीक है। क्यों? क्योंकि उनका बच्चा जो है वो वीर बने, समझ रहे हैं इस चीज़ को। तो यही है फुल ऑफ ट्रेडिशनल विजडम, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं कि steps taken by the government. Government ने बहुत सारे स्टेप्स लिए हैं और अब उसको जरा देखते हैं। सबसे पहले तो सेक्रेट पोर्टल नाम का एक वेबसाइट खोल दिया है, ठीक है, जिसमें एम्प्लॉयमेंट जो है old age people के लिए जो है वो इंश्योर किया जाता है, ठीक है। और क्या है, सेज इनिशिएटिव है। सेज इनिशिएटिव मतलब इसका मतलब है कि इसका काम क्या है कि इसका एम है कि aim to promote private entrepreneurs to bring out products and services for old age people. कुछ ऐसे प्राइवेट एंटरप्रेन्योर को गठन मतलब बनाने के लिए ये है, मतलब गठन किया गया है इसका, इस इनिशिएटिव का, ताकि वो old age people के लिए स्पेशली कुछ प्रोडक्ट का जो है वो डिजाइन कर सके और प्रोडक्ट जो बना करके ला सके। इसके अलावा अटल बीमा योजना का भी जो है वो सरकार ने व्यवस्था किया है। पीएम वयोवृद्ध योजना का जो है वो व्यवस्था किया है, जिसमें हायर रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया जाता है एफडी के ऊपर, है ना। फिर है कि India में Indira Gandhi old age pension scheme, हर एक स्टेट का भी अपना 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 जो है ओल्ड एज पेंशन स्कीम होता है, ठीक है, ये भी आप ध्यान रखिएगा। इसके अलावा जो है पीडीएस सर्विस है, अन्नपूर्णा स्कीम, वयोश्री योजना, वयोश्री योजना में फिजिकल एड दिया जाता है, है ना, ओल्ड एज हैंडीकैप पीपल को, ये थोड़ा सा इसमें एक्स्ट्रा पॉइंट है, ठीक है, फिजिकल एड दिया जाता है ओल्ड एज पीपल को, हैंडीकैप जो है उनको। फिर वरिष्ठ पेंशन बीमा योजना भी सरकार ने व्यवस्था की है इसकी, है ना, integrated programme for older person, ये भी एक है ministry of social justice and empowerment का एक प्रोग्राम है, जिसके थ्रू आप क्या इंप्रूव करेंगे, quality of life by providing food and shelter, ठीक है। इसके अलावा और भी चीज़ प्रोवाइड कराई जाती हैं, क्या मेडिकल फैसिलिटी दी जाती है, है ना, इंटर इंटरटेनमेंट और इसके इसके अलावा जो है और भी अपॉर्चुनिटी जो है elderly population को जो है प्रोवाइड कराए जाते हैं। साथ में आप देखिएगा वयोश्रेष्ठ सम्मान करके भी एक योजना है, सम्मान दिया जाता है। इसमें नेशनल अवार्ड जो है कुछ एमिनेंट ओल्ड एज पीपल को दिया जाते हैं, जिसके जो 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 उन्होंने कंट्रीब्यूट किया है अपने आ, क्या कहते हैं international day of older population on first October, first October को उन्होंने जो कुछ भी कंट्रीब्यूशन दिया है समाज को, देश को, उसके लिए उसके लिए उन्हें नेशनल अवार्ड दिया जाता है, ठीक है, वयोश्रेष्ठ सम्मान उनको सम्मानित किया जाता है। और क्या है, आर्टिकल 41 की बात करी, आर्टिकल 46 में भी आप देखिएगा कि इसकी व्यवस्था की गई, कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन है elderly population के लिए, है ना। और क्या है, सेक्शन 20 जो है हिंदू मैरिज एक्ट का और एडॉप्शन एक्ट जो है 1956 का, 1956 का, वहाँ पे तो ऑब्लिगेटरी प्रोविजन बना दिया गया है और एज पीपल के मेंटेनेंस के लिए, ठीक है, मतलब वो कंपल्सन है, वो वो आपको करना पड़ेगा, ठीक है। उसके अलावा सेक्शन 125 जो है सीआरपीसी का, 125 सीआरपीसी का है ना, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का, उसमें elderly can claim maintenance from their children, अपने चिल्ड्रेन से जो है वो मतलब मेंटेनेंस के लिए वो क्लेम कर सकते हैं सेक्शन 125 के अंदर। और जो है maintenance and welfare of parents and senior citizen act 2007 जो है, इसके अंदर में जो है लीगल राइट दिया गया है चिल्ड्रेन को, ठीक है, and heirs to maintain their parents, मतलब इन चिल्ड्रेन और जो उनके वसीयत वाले जो लोग हैं, हियर्स मतलब क्या समझते हैं ना, जैसे कोई गोद में बेटा बेटी ले लेता है, दत्तक पुत्र दत्तक पुत्री, तो उन सबको जो है वो राइट है, लीगल राइट है कि वो मतलब पेरेंट का जो है वो मेंटेनेंस करें, ठीक है। आप ये याद रखिएगा, maintenance and welfare of parents and senior citizen act 2007। इसमें एक केस आता है रेमंड ग्रुप का केस, जिसमें विजय जो विजय विजयपत सिंघानिया थे, पिताजी थे ये, और गौतम सिंघानिया सन थे, इन दोनों के बीच में जो है झगड़ा हो गया था। तो फिर गवर्नमेंट ने ये कहा कि नहीं, आपको अपने पिताजी का जो है मेंटेनेंस करना पड़ेगा, ठीक है।
फिर convention on the rights of older person is proposed in UN, United Nation में भी जो है जो है ओल्डर पर्सन के के लिए जो है कन्वेंशन जो है बनाया गया है, right of convention, right of older person के लिए उसको भी प्रपोज किया गया है, ठीक है। और क्या है, नाइनटीन एटी टू में जो है report of world assembly on ageing, जिसको इंटरनेशनल प्लान ऑफ एजिंग भी कहा जाता है, ये बनाया गया 1982 में, ठीक है। इसमें क्या किया गया, they publish first international debate on the right of old age people. यहाँ पे फर्स्ट इंटरनेशनल जो डिबेट था उसको पब्लिश किया गया Old age people के राइट के ऊपर, ठीक है। यूएनपी जो है यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड जो है वो task with implementing Madrid international plan 2002, इसको भी जो है मैड्रिड इंटरनेशनल प्लान को जो है यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड जो है वो इम्प्लीमेंट करने का काम जो करती है, ठीक है। और क्या है मेजर जो और भी लिए जा सकते हैं उसके बारे में अगर हम बात करें तो है कि मोर Old age home बनाए जाएँ, नीड ऑफ वैल्यू एजुकेशन जो है वो है, वैल्यू एजुकेशन का होना जरूरी है, ठीक है। इसके अलावा increasing the old age pension minimum दो हज़ार रुपये किया जाए Old age pension को, आप दो सौ चार सौ दे तो उससे कुछ फ़ायदा होने वाला तो है नहीं, तो थोड़ा सा दो हज़ार तो कम से कम दीजिए, ठीक है ना। फोकस ऑन जेरियाट्रिक केयर, ठीक है, और जेरियाट्रिक केयर उनके हेल्थ वगैरह की व्यवस्था अच्छे से किया जाए, है ना। Allocating special budget for the old age population, मतलब जो बजट जो बनाया जाए उसमें Old age people को भी ध्यान में रख करके एक स्पेशल व्यवस्था की जाए। उसके अलावा ई गवर्नेंस स्कीम्स जो है उसके उसमें जो है all the government scheme should be delivered at door steps, जितने भी Old age से रिलेटेड स्कीम्स हैं उनको डोर स्टेप पे दिया जाना चाहिए एवरी, है ना। फिर to bring more people under the pension scheme, जो भी सिक्सटी प्लस व्यक्ति हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा व्यक्तियों को जो है पेंशन स्कीम के अंदर लाया जाना चाहिए। Need of support of NGO like Help Age India, Help Age India की तरह और भी एनजीओ जो है बनाया जाना चाहिए जिसका सपोर्ट जो है होना चाहिए elderly को, ठीक है। Distribution of welfare cheque to old age population, जो जो वेलफेयर है वो होना चाहिए, ठीक है। जैसे Delhi police did this, Delhi police ने क्या किया, डिस्ट्रीब्यूशन किया किस चीज़ का, welfare cheque to old age people. क्या हुआ मतलब, मतलब ये हुआ कि उन्होंने खोज किया, लोगों को देखा कि जो Old age people हैं वो सही से हैं कि नहीं है। कोरोना में ये बहुत ज़्यादा हेल्प हुआ था इनका, ठीक है। तो उन्होंने खोज खोज करके देखा जगह जगह जा जा करके, तो ये वेलफेयर जो होना चाहिए Old age people का वो हो पाया, तो ऐसा कर सकते हैं। और भी और भी और भी जगह पे ऐसा हुआ किया जा सकता है। Increase health insurance penetration, health insurance जो है वो थोड़ा विलेज लेवल तक जो है पेनिट्रेट किया जाना चाहिए। इसके अलावा स्ट्रॉन्ग सोशल सिक्योरिटी स्कीम का भी जो है व्यवस्था किया जाना चाहिए। पीएम आवास योजना, हाउसिंग और elderly के लिए जो है वो प्रायोरिटी दी जानी चाहिए। उसके अलावा टैक्स बेनिफिट जो है deposit interest on old age people, जो भी Old age people है उनको टैक्स बेनिफिट थोड़ा ज़्यादा दिया जाना चाहिए, ठीक है। ये सब चीज़ हो गया। फिर अगला जो है कहते हैं कि provided entertainment to the old age people like library, park, club, panchayat at panchayat level पे जो है ये सब चीज़ की व्यवस्था Old age people के लिए किया जाना चाहिए।
Appreciation for the contribution of elder at the village level. अगर विलेज लेवल पे कोई एल्डर आदमी जो क-, अ, मतलब अपना कंट्रीब्यूशन दे रहा है, किसी को पढ़ा रहा है, किसी को कुछ अपना अनुभव का बात बता रहा है, उसको अप्रिशिएट किया जाना चाहिए, उसको सम्मानित किया जाना चाहिए, ठीक है। तो यही सब पॉइंट आप खुद से लिख सकते हैं। कंक्लूजन में बस इसको अपने मन से भी लिख सकते हैं, नहीं कुछ समझ में आए तो इसको छाप लीजिएगा, ठीक है। वैसे वीडियो को पॉज करके आपको पूरा नोट्स लिखना है, ठीक है, समझ गए। मैं बार बार इस चीज़ को कहता हूँ। कंक्लूजन में क्या है, social security is the concurrent responsibility of the central and state government as mandated under the Indian Constitution, that is well-being of senior citizen, Article 41 in particular and 46 in the general of Indian Constitution, ठीक है, ये कहा गया है ऐसा कि well-being होना चाहिए। In this regard national policy on senior citizen 2011 was formed, ठीक है, 2011 का को, को जो नेशनल पॉलिसी सीनियर सिटीजन जो फॉर्म किया गया। उसके अलावा for the welfare and care for the older person we must focus on the protection of, uh, of already existing social support system, traditional social institutions such as family and kinships, neighborhood bonding and, um, community bonding and community participation must be revived and kins should show sensitivity towards elderly citizens। मतलब क्या हुआ कि जो वेलफेयर केयर जो है ओल्डर पर्सन का, उसमें हमें क्या फोकस करना है, हमें फोकस करना है कि जो अभी जो सोशल सपोर्ट सिस्टम है, ट्रेडिशनल सोशल इंस्टीट्यूशंस है, उसमें किनशिप का मतलब जो सगा संबंधी लोग हैं वो, नेबरहुड पड़ोसी के जो लोग हैं उनकी बॉन्डिंग, कम्युनिटी की बॉन्डिंग है ना, कम्युनिटी का पार्टिसिपेशन और भी ज़्यादा मजबूत हो, ठीक है, सेंसिटिविटी जो है elderly population की तरफ जो है वो बढ़े। तो ये सब मुद्दा आप समझ गए होइएगा। तो बस इतना ही था कंक्लूजन में, ठीक है। तो आज के लेक्चर में इतना ही। Please like share comment and subscribe कर दीजिएगा, साथ में इसको स्कैन करके, अ, टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो आज के लेक्चर में इतना ही, अ, बस अपना ख्याल रखिएगा, अगले लेक्चर में फिर से मिलते हैं। All the very best for the future, bye bye, take care.